साथियों नमस्कार, मुझे उम्मीद है Haryana art and craft teacher भर्ती के लिए आपके इंटरव्यू के एडमिट कार्ड आपको जारी हो गए होंगे। लेकिन साथियों, सभी साथियों ने ये कमेंट करके कहा था कि सर जो इंस्ट्रक्शन दी गई हैं, चाहे वो चलान फार्म के बारे में हो, चाहे वो बस किराए के बारे में हो या डॉक्यूमेंटों के बारे में हो, वो हमें एक बार ज़रूर करवाएं, एक बार ज़रूर बताएं उसके बारे में, क्योंकि उसको लेकर हमारे मन में बहुत सारे प्रश्न हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे। आज की इस वीडियो में हम उन सभी प्रश्नों के उत्तर बारी बारी से देंगे। जो इंस्ट्रक्शन इसके अंदर नौ दी गई हैं, तो नौ की नौ इंस्ट्रक्शनों को इंग्लिश और हिंदी में दोनों में अनुवाद करेंगे। इंग्लिश में पढ़ेंगे, उनका हिंदी में अनुवाद करके आपको अच्छे से बताएंगे। तो साथियों, वीडियो को अच्छे से सुनना, शुरू से लेकर अंत तक सुनना, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी इंटरव्यू तक के सफ़र में। आपका best of luck for interview. और साथियों, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, सब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी करना, क्योंकि ये वीडियो है उन सभी साथियों के बड़े काम की जो बार बार पूछ रहे थे सर चलान फार्म का क्या रहेगा। तो आइए, सबसे पहले प्रश्न एक है जो आपका, जो the facility of free travelling in Haryana roadways buses is valid within Haryana territory. तो साथियों, आपको इंटरव्यू के सफ़र की बिल्कुल फ्री आपको सुविधा दी गई है हरियाणा सरकार की ओर से हरियाणा रोडवेज में। आपको करना क्या है, आपको जो ये ऊपर है ये लिखा हुआ, इस स्लिप को आपने अपने अड्डा इंचार्ज से अटेस्ट करवा लेना है। अपने अड्डा इंचार्ज से आपको ले लेना है लिखवा के कि आपका इंटरव्यू आप दिखाओगे, एडमिट कार्ड अड्डा इंचार्ज को दिखाओगे, अड्डा इंचार्ज को एडमिट कार्ड दिखा के वो आपको दे देगा लिखित में वहाँ तक का फ्री पास। तो पास मिल जाएगा। तो पहला तो आपके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी यही है। तो साथियों, नेक्स्ट आपका वहाँ पहुँचने के प्रबंध के बाद जो आपको चीज़ लेके जानी है, जो आपको डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं, तो सबसे पहला ये लिखा हुआ है उन्होंने, candidate should bring with him and her for the following original document with attested self attested photocopies. तो साथियों, जो नीचे लिखे गए हैं वो सारे डॉक्यूमेंट आपको ओरिजिनल लेके जाने हैं और विद अटेस्टेड लेके जाने हैं। कुछ ऐसे हैं जो सेल्फ अटेस्टेड हैं, खुद के अटेस्ट किए हुए भी चलेंगे कुछ डॉक्यूमेंट, कुछ गजटेड ऑफिसर से अटेस्ट करवाने हैं और साथ ही ओरिजिनल सबके लेके जाने हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल Interview will will be held of those candidate who have qualified for interview after scrutiny of document as per result notice dated 10th March 2021। तो पहला कॉलम इन्होंने दिया है कि जिन लोगों का, जिन अभ्यर्थियों का 10 मार्च को जो स्क्रूटनी का रिजल्ट आया था उसमें जो क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं उन्हीं के लिए ये इंटरव्यू का शेड्यूल आया है, उन्हीं के एडमिट कार्ड जारी होंगे। सबसे बड़ी बात तो पहली मेन बात ये है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका साथियों, interview will be conducted of only eligible candidate after verification scrutiny of documents. ये आपका हो चुका है, स्क्रूटनी ऑफ डॉक्यूमेंट्स आपके इंटरव्यू के लिए आप एलिजिबल हैं। तो आपका थर्ड है जो मेन है, थर्ड क्या है? थर्ड में है कैंडिडेट मस्ट ब्रिंग, कैंडिडेट को ये जरूर लेके जाने हैं downloaded application form and original certificate diploma degree from matriculation onward, यानी दसवीं से आगे के सारे डॉक्यूमेंट दसवीं समेत आपको ओरिजिनल यानी मूल लेके जाने हैं। Experience certificate with salary and date of issue if so required, यदि आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आपको वो एक्सपीरियंस की ओरिजिनल भी लेके जाना है और कॉपी, फोटोस्टेट कॉपी तो सबकी लेके जानी है आपको, और उसके अंदर डेट ऑफ इश्यू जरूर लिखवाना है कि आपको कब वो, कब से कब का एक्सपीरियंस है और कब आपका इश्यू हुआ है। PHC caste Haryana resident certificate, dependent of ex serviceman eligibility certificate, ex serviceman discharge book etcetera for verification along with photocopy of each on और before cut off date of the said advertisement. तो साथियों इन्होंने लिखा है कि चाहे वो फिजिकली हैंडीकैप्ड का सर्टिफिकेट हो, चाहे वो कास्ट का सर्टिफिकेट हो, चाहे वो हरियाणा डोमिसाइल यानी हरियाणा रेजिडेंट सर्टिफिकेट हो, चाहे वो dependent ex serviceman eligibility certificate हो, और साथियों चाहे वो आपके एक्स सर्विसमैन हो तो डिस्चार्ज बुक हो, आप सभी को ये सारे सर्टिफिकेट अपने ओरिजिनल लेके जाने हैं विद फोटोकॉपी, यानी फोटोकॉपी भी आपको लेके जानी है। और ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट आपके कट ऑफ डेट जो एडवर्टाइजमेंट की थी तो उससे पहले के होने चाहिए। ये आपका सबसे मेन पॉइंट ये है। और साथियों अब हम आते हैं सी पर, जिसके लिए आप एक नहीं अनेक साथी यही पूछना चाहते हैं कि original commission copy of proof of fee, यानी कहने का मतलब ये जो चलान फार्म है, आपने जो फीस कटवाई थी फार्म भरते वक्त, तो उस फीस की रसीद है, रिसिप्ट है। तो साथियों आप लोगों ने, बहुत साथियों ने कहा कि सर हमारे पास वो चलान फार्म नहीं है।
तो ये एक रूटीन का उनका परफॉर्मा है, वो लिखते हैं ऐसे। ये प्रूफ अगर साथियों नहीं है, वैसे तो ये होना चाहिए, लेकिन ये भर्ती काफ़ी पुरानी है, इसलिए ये कोर्ट केस के कारण आई है भर्ती, तो इसलिए आप लोगों में से काफ़ी लोगों के पास ये नहीं है। और लेकिन साथियों ये प्रूफ आपका HSSC के अंदर भी मिलेगा। यदि HSSC को जो इसके वेरिफिकेशन करनी है तो वो उनके पास ऑलरेडी है, इसके लिए आपको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा। आप इसके निश्चिंत हो जाएं, क्योंकि ये मामला पुरानी भर्ती को लेकर है, इसलिए इसमें छूट दी जाएगी। वैसे ये लिखा हुआ है, लेकिन ये है नहीं साथियों किसी के पास, और ये इसका इलाज भी नहीं हो सकता, क्योंकि जब है नहीं इसका इलाज एक बात तो हो सकता है, यदि आप ट्रेजरी में जाकर वहाँ से लिखवा के ला सकते हो कि ये इसका उनके रजिस्टर में एंट्री होती है ट्रेजरी के अंदर, लेकिन वो लिख के देंगे ओरिजिनल वो भी नहीं दे सकते, क्योंकि ओरिजिनल तो आपके पास ही होता है, उनके पास सिर्फ एंट्री होती है। और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप लेके जाते हैं ट्रेजरी में स्टैंप लगवा के, फिर आप बैंक में आप उसको फीस जमा करते हैं तो वहाँ भी स्टैंप लगती है, रजिस्टर में एंट्री होती है, तो वो एंट्री का कॉलम तो लिख के दे सकते हैं कि this and this इसका चलान फार्म था और इस सीरियल नंबर पर इसने फीस भर दी थी। लेकिन साथियों इसकी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली, क्योंकि ये डॉक्यूमेंट ऑलरेडी आपके HSSC में आपका सबमिट है फोटोकॉपी, तो वहाँ से वो मैच कर सकते हैं। जब आप तो एक पर्सनल व्यक्ति हो, आपका गुम हो सकता है, लेकिन वो एक ऑफिशियल है, तो ऑफिशियल में सारे डॉक्यूमेंट आपके बड़े संभाल कर रखे जाते हैं, वहाँ मिलेंगे और वो जिम्मेदारी है उनकी। तो ये साथियों बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, अपने इंटरव्यू की तैयारी करें। मुझे उम्मीद है कि जो ये आपका पॉइंट था ये आपका क्लियर हो गया होगा, लेकिन साथियों फिर भी कोई बात है तो कमेंट करके ज़रूर बता देना। फोर्थ नंबर पर है दो, no second chance will be given to absent candidates, no further correspondence will be entertained in this regard. तो साथियों जो साथी आपका जो शेड्यूल है इंटरव्यू का, उस शेड्यूल में एब्सेंट रह जाते हो, जो डेट आपकी निर्धारित की गई है रोल नंबर के हिसाब से, अगर आप एब्सेंट रहते हो तो इसका कोई इलाज नहीं है, आपको इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। HSSC इसके लिए कोई भी जिम्मेदारी नहीं लेगा, इसलिए आप अपने निर्धारित समय पर इंटरव्यू के लिए ज़रूर पहुंचें। तो साथियों डॉक्यूमेंट की नो टेंशन, जो आपके पास है वही ले जाएं, लेकिन आपको फिजिकली ज़रूर वहां जाना है। यदि आपके डॉक्यूमेंट असली हैं, सही हैं, तो आपका इंटरव्यू बिल्कुल एक्सेप्टेबल है। तो एक्सेप्टेबल है तो आप डरिए मत, तो आपने सब कुछ कर दिया है।
तो साथियों आपका पांचवा है, mere issuing of admit card does not entitle a candidate to take his and her interview. Candidature of the applicant is provisional subject to his and her fulfilment of eligibility condition on cut off date as per condition of advertisement. तो साथियों ये भी वही बात है दोबारा कि आपके जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है वो सारी की सारी आपको जो एडवर्टाइजमेंट की टाइम कट ऑफ डेट थी उससे पहले आपने फुलफिल करनी है, पूरी करनी है। यदि आपकी वो सारी की सारी क्वालिफिकेशन पूरी है उस कट ऑफ डेट तक जो एडवर्टाइजमेंट के समय थी, फिर आप बिल्कुल एलिजिबल हैं। अदरवाइज आप अब भी एलिजिबल से बाहर निकल सकते हैं यदि आपके डॉक्यूमेंटों में कोई कमी है। वैसे डॉक्यूमेंटों की कमी वाले पहले निकाल चुके हैं। एसएससी की एक रूटीन का परफॉर्मा है, जब स्क्रूटनी हो चुकी है तो स्क्रूटनी के टाइम उन्होंने सब कुछ कर लिया ये काम। जो कैंडिडेट आए हैं वो उनके लिहाज से आए हैं। हो सकता है कोई इक्का दुक्का कहीं मिस्टेक से बाय मिस्टेक आ गया हो तो वहाँ हो सकती है कोई, लेकिन यहाँ मुझे चांस नहीं लगता कि अब कोई डॉक्यूमेंट में निकलने वाला है। लेकिन साथियों आप अपने बिल्कुल अच्छे से तैयारी करिए, आपका भविष्य अच्छा है, आप में से अच्छे ड्राइंग अध्यापक बनने वाले हैं, तो बेस्ट ऑफ लक है। आपको कोई चिंता की ज़रूरत नहीं, आप जाइए आराम से अपने अपने शेड्यूल के हिसाब से, आपका सिलेक्शन होगा, ज़रूर होगा। तो आपका सिक्स्थ पॉइंट है, if any stage is detected that a candidate does not fulfill the request qualification prescribed for the post till the date of submission of application form or is ineligible on any other ground, his and her candidature will be cancelled. ये वही बात है, अगर किसी कारणवश किसी कंडीशन में उसके डॉक्यूमेंटों में कोई क्वालिफिकेशन में वो कमी पाई जाती है कि जो जब आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरवाए गए थे 2006 के अंदर, तब तक आपका कोई कागज़ कंप्लीट नहीं हुआ, आपकी क्वालिफिकेशन कंप्लीट नहीं हुई, तो उस मामले में आपका जो कैंडिडेचर है, उम्मीदवारी है, वो कैंसल होगी। ये लिखा हुआ है, ये एक बार नहीं, ये तीन बार हम बता चुके हैं, ये है कम कंफर्म कंडीशन है ये, और होनी भी चाहिए, क्योंकि इसी के कारण तो ये भर्तियां कई बार कैंसिल होती हैं। तो अच्छे से इनकी जांच होकर यदि भर्ती होगी तो कोई दिक्कत नहीं आएगी इसके अंदर। तो नेक्स्ट आपका है seven point.
Dependent of ex serviceman DESM वही है, dependent of ex serviceman candidate will bring self declaration to the effect that he has not ceased to be a DESM till today or any other member of his and her family has not taken benefit of a dependent of ex serviceman in government service. तो साथियों, ये उन सब साथियों के लिए है जो एक्स सर्विसमैन के डिपेंडेंट हैं। उन्होंने सेल्फ डिक्लेरेशन देनी है, क्योंकि कई साथियों ने कमेंट करके कहा था कि ये सर कैसे बनेगा डॉक्यूमेंट। ये नॉर्मल आप रिटर्न में कर सकते हैं, नॉर्मल कागज़ पर लिखकर अपने साइन करेंगे, उसके अंदर ये चीज़ें लिखी जाएंगी, ये स्टेटमेंट लिखनी पड़ेगी कि हमारे परिवार में से किसी ने अभी तक डिपेंडेंट ऑफ एक्स सर्विसमैन की गवर्नमेंट सर्विस में कोई फ़ायदा नहीं उठाया है। तो ये लिख के अपनी आप खुद के साइन आपके चलेंगे। वैसे साथियों, यदि आप और अच्छा इसको करना चाहते हैं तो आप तहसीलदार से भी इसको अटेस्टेड करा सकते हैं, नोटरी से भी अटेस्टेड करवा सकते हैं, लेकिन उसकी ज़रूरत भी नहीं है। आप सेल्फ अटेस्टेड भी इसका चलेगा, क्योंकि वो आपने दिया है, आपका, आप अपने बेस पर दे रहे हैं। तो कि मेरा, हमारे परिवार में डिपेंडेंट ऑफ एक्स सर्विसमैन की फैसिलिटी दूसरे कैंडिडेट ने अभी तक नहीं ली है। तो ये आपका खुद का डॉक्यूमेंट है, आपने ही तैयार करना है, आप कर सकते हो, कोई इसके अंदर बड़ी बात नहीं है। नेक्स्ट आपका पॉइंट नंबर आठ, तो use of mobile पे pager and other electronic communication devices is strictly prohibited during the process of verification, scrutiny of documents cum interview. If any candidate is found in possession of a mobile phone or any other electronic gadget, his her candidature will be cancelled. ये नॉर्मल बातें हैं कि इंटरव्यू के अंदर आपको कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट, इलेक्ट्रॉनिक सामान नहीं लेके जाना है, चाहे वो मोबाइल हो, चाहे वो आपका लैपटॉप, कंप्यूटर, ब्लूटूथ डिवाइस, जो भी आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हैं वो बिल्कुल भी नहीं लेके जाने, वो निषेध है, मना है। तो अगर किसी के पास ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस मिलते हैं तो उसकी उम्मीदवारी भी रद्द होगी, ये उन्होंने बताया हुआ है। तो साथियों, अगर आपको ये अच्छी लग रही है जानकारी चैनल द्वारा दी जाने वाली, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी करना। तो आपका लास्ट पॉइंट की ओर चलते हैं जो बड़ा खास है, अहम है आपके लिए। The attendance in the interview will be marked by capturing the thumb impression. तो साथियों, जो आपकी हाजिरी लगेगी, आपकी हाजिरी वहां लगेगी फिजिकली, तो वो हाजिरी आपकी सिग्नेचर से नहीं, आपकी हाजिरी लगेगी साथियों थंब इम्प्रेशन से। तो थंब इम्प्रेशन अंगूठा लगवाया जाएगा आपका, तो उससे आपकी कैंडिडेचर की जो है कि आप फिजिकली आप ही आए हो, भविष्य में यदि कोई गड़बड़ होती है भर्ती के अंदर तो ये थंब इम्प्रेशन उसमें मील का पत्थर साबित होंगे कि आप ओरिजिनल हो, आपने ही इंटरव्यू अटेंड किया था, यह कोई गड़बड़ी नहीं है। तो ये उन गड़बड़ियों को देखते हुए थंब इम्प्रेशन वाली फैसिलिटी अब HSSC ने की है, तो उसी के उससे आपको गुजरना पड़ेगा। तो साथियों, ये आपकी नो INTRUCTION थी। इनको नो INTRUCTION को हमने बारी-बारी बड़े प्यार से अच्छे से करवाने की, विश्लेषण करने की कोशिश की है। यदि आपको ये कोशिश अच्छी लगी चैनल की तरफ से तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब करना ही करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसी लगी। और साथियों जिसको भी अच्छे लगे वो अपने साथियों को जो भी ड्राइंग अध्यापक से संबंधित हैं उनको आप ये ज़रूर आप शेयर करना अधिक से अधिक। उनके बड़े काम की ये सेशन है, आपके बड़े काम का वीडियो है। तो साथियों आज इस वीडियो में हम यहीं लेते हैं विराम। जल्द मिलेंगे आपकी ज्वाइनिंग के लिए। आपका जो INTERVIEW का रिजल्ट है जल्दी ही आने वाला है, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। INTERVIEW होते ही आपका वो भी आने वाला है। और आपको भविष्य की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप जल्दी ही एक अच्छे ड्राइंग अध्यापक बनो। चैनल की तरफ से आप सभी को ये शुभकामनाएं हैं हमारी, आपका भविष्य अच्छा हो। तो आज की इस वीडियो में वाणी को देते हैं विराम। नमस्कार, वंदे मातरम।